नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल Creative Kisan में। आज हम इस Video में एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती का संपूर्ण विश्लेषण इन पांच Points के आधार पर करेंगे। नंबर वन लागत, नंबर टू उत्पादन, नंबर थ्री समय, नंबर फोर आमदनी, नंबर फाइव प्रॉफिट कितना हुआ और प्रॉफिट परसेंटेज क्या रहा। इसके साथ ही Video के अंत में मैं आपको यह बताऊंगा कि फ्रेंच बीन्स की खेती के साथ में हम कौन-कौन सी फसलों की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। यह जानने के लिए Video को अंत तक जरूर दें। जिन भी किसान भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वे इसे सब्सक्राइब कर दे और Video को लाइक कर दे। फ्रेंच बीन्स की खेती हम हर तरह की मिट्टी में कर सकते हैं, सिर्फ हमारे खेत की मिट्टी में सारे पोषक तत्व मौजूद होने चाहिए। अगर आपके खेत की मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी है तो आप इस कमी को पूरा करने के लिए देसी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डालकर इसे दूर कर सकते हैं। फ्रेंच बीन्स मुख्यतः दो तरह की होती है। पहला पोल बीन्स, जिसे हिंदी में बेलदार बोलते हैं, दूसरा बुश बीन्स, जिसे हिंदी में झाड़ीदार बोलते हैं। हम इस Video में पोल्स बीन्स की खेती का विश्लेषण करेंगे। इसका कारण यह है कि पोल्स बीन्स का उत्पादन झाड़ीदार बीन्स की तुलना में लगभग डेढ़ गुना होता है। यही कारण है कि मैंने पोल बीन्स की खेती के विश्लेषण को चुना है। तो बिना अधिक समय नष्ट किए आते हैं हमारे पहले पॉइंट लागत पर। एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती में कितनी लागत आती है? एक एकड़ के लिए बीज की मात्रा लगेगी छह से आठ केजी। अब यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपके बेड से बेड की दूरी कितनी है, वह आपने एक बेड पर कितनी रो ली है। अगर आपके बेड से बेड की दूरी पाँच फीट है और एक बेड पर आपने दो रो ली है तो आपको बीज की मात्रा लगेगी छह से सात केजी। और वहीं अगर आपके बेड से बेड की दूरी चार फीट है और आपने एक बेड पर दो रो ली है तो आपके बीज की मात्रा लगेगी सात से आठ केजी। मैं आठ केजी लेता हूँ। पोल बीन्स के उन्नत बीज हैं अशोका बेली बीन्स और सेमिनस मोरालेंडा। अगर हम अशोका बेली बीन्स के सीड्स का चुनाव करते हैं तो एक केजी के सीड्स के पैकेट की कीमत दो हज़ार रुपये। इस तरह एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती का हमारा बीज का खर्च आएगा सोलह हज़ार रुपये। खेत की तैयारी का खर्च आएगा पच्चीस सौ रुपये। इसमें दो बार गहरी जुताई व एक बार रोटावेटर का खर्च इंक्लूड है। चूंकि फ्रेंच बीन्स की खेती एक लंबी अवधि की फसल है, इसलिए हमें देसी गोबर की खाद ज़्यादा डालनी पड़ेगी, जिसका हमारा खर्च आएगा चार हजार रुपये। रासायनिक खाद व उर्वरक का खर्च आएगा पच्चीस सौ रुपये। फसल को मोजेक व फली छेदक कीट से बचाने के लिए हमें फसल पर स्प्रे करना पड़ता है। हमारा पूरा स्प्रे का शेड्यूल का कॉस्ट आएगी तीन हजार रुपये। फ्रेंच बीन्स के पौधे की बेलों को फैलने के लिए हमें बांस का पूरा सेटअप तैयार करना पड़ता है। इस पूरे सेटअप का खर्च आएगा बीस हजार रुपये। इसमें बांस, तार और लेबर की कॉस्ट इंक्लूड है। वायर के लिए आप जीआई वायर अठारह नंबर और जीआई वायर चौबीस नंबर लीजिए। पच्चीस माइक्रोन के मल्चिंग पेपर की कुल लागत आएगी आठ हजार रुपये। खेत से मंडी तक का ट्रांसपोर्ट चार्ज आएगा चार हजार रुपये।
इन सब खर्च को जोड़कर एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती की कुल लागत आएगी साठ हजार रुपए। लागत के बाद आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट उत्पादन पर। एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती से कितना उत्पादन होता है? बेलदार बीन्स का उत्पादन झाड़ीदार बीन्स की तुलना में डेढ़ गुना अधिक होता है। अगर हम बेड से बेड की दूरी चार फीट ले वह एक बेड पर दो रो ले, वहां पर रो से रो की दूरी एक फीट और पौधे से पौधे की दूरी नौ इंच रखे, तो हमारा उत्पादन मिनिमम पिचहत्तर क्विंटल से मैक्सिमम 120 क्विंटल तक जाता है। इसलिए हम इसका मिनिमम उत्पादन पिचहत्तर क्विंटल लेते हैं, यानी एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती से हमारा उत्पादन हुआ पिचहत्तर क्विंटल। हाँ, यह उत्पादन राज्यों के हिसाब से बदलता रहता है, क्योंकि राज्यों के हिसाब से जलवायु भी बदलती रहती है। जहां पर ठंडे प्रदेशों में इसका उत्पादन 120 क्विंटल से भी ज्यादा होगा पर एकड़, तो वहीं गर्म प्रदेशों में पिचहत्तर क्विंटल के आसपास उत्पादन होता है। लागत उत्पादन के बाद आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट समय पर। एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती की समय साइकिल कितनी है? फ्रेंच बीन्स की बुआई का सही समय जनवरी फरवरी, जुलाई अगस्त व अक्टूबर नवंबर है। इसके साथ ही इसके बीज के जर्मिनेशन के लिए 20 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान उपयुक्त होता है, तो वहीं पौधे की ग्रोथ के लिए 14 डिग्री से 25 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान सही माना जाता है। 30 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस के ऊपर के तापमान पर हमारे उत्पादन पर असर पड़ता है। इसलिए आप अपने राज्य के हिसाब से उपयुक्त तापमान देखकर इन छह महीनों में से कभी भी फ्रेंच बीन्स की बुआई कर सकते हैं। बीज बुआई के 50 दिन के बाद ही इसकी पहली तुड़ाई आ जाती, जो कि मिनिमम तीन से चार माह तक चलती है। यानी एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती की समय साइकिल हुई पाँच से छह महीने। लागत उत्पादन समय के बाद आते हैं हमारे चौथे पॉइंट आमदनी पर। एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती से कितनी आमदनी होती है? फ्रेंच बीन्स की तुड़ाई चार महीने तक चलती है। इन चार महीनों में से किसी भी एक महीने में आपको फ्रेंच बीन्स का काफी अच्छा भाव मिलेगा। फ्रेंच बीन्स का मंडी थोक भाव मिनिमम दस रुपए से मैक्सिमम चालीस रुपए तक रहता है। हम इन दोनों का एवरेज बीस रुपए केजी मंडी थोक भाव लेते हैं। हमारा उत्पादन हुआ था पिचहत्तर क्विंटल, वह एक क्विंटल में सौ केजी होता है और हमने एक केजी फ्रेंच बीन्स का मंडी थोक भाव बीस रुपए लिया है, तो हमारी आमदनी हुई एक लाख पचास हजार रुपए। यानी एक एकड़ फ्रेंच बीन्स की खेती से हमारी आमदनी हुई एक लाख पचास हजार रुपए। यानी हमारी आमदनी मंडी में मिलने वाले भाव के ऊपर निर्भर करती है। अगर हमें दस रुपए केजी भाव मिलता है तो हमारी आमदनी होगी पिचहत्तर हजार रुपए, तो वहीं अगर हमें तीस रुपए केजी भाव मिलता है तो हमारी आमदनी होगी दो लाख पच्चीस हजार रुपए। लागत उत्पादन समय आमदनी के बाद आते हैं हमारे पांचवें पॉइंट प्रॉफिट पर। प्रॉफिट निकालने के लिए हम कुल आमदनी में से लागत को घटा देंगे, तो जो आंकड़ा हमें मिलेगा वह हमारा प्रॉफिट रहेगा। हमारी आमदनी हुई थी डेढ़ लाख रुपए और लागत आई साठ हजार। इस तरह हमारा प्रॉफिट हुआ नब्बे हजार और प्रॉफिट परसेंटेज रहा डेढ़ सौ परसेंट।
अब हम बात करते हैं कि हम फ्रेंच बीन्स की खेती के साथ में कौन-कौन सी फसलों की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। हम फ्रेंच बीन्स की खेती के साथ में प्याज, लहसुन, चुकंदर, गाजर, मूली, बैंगन, पत्ता गोभी व फूल गोभी की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। आप मूली, गाजर व चुकंदर को बेड की निचली सतह पर यहाँ पर मल्चिंग पेपर में छेद करके इसके बीज की बुआई कर सकते हैं। जब आपके फ्रेंच बीन्स की फसल 15 से 20 दिन की हो तब आप इन फसलों की बुआई कर सकते हैं। इसके साथ ही जो हमारी खाली पड़ी जगह है इसमें आप मक्का, प्याज, लहसुन की भी बुआई कर सकते हैं। आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि आपकी बेल जब तक फैलेगी नहीं तब तक आप इनकी बुआई कर सकते हैं, लेकिन जब आपकी बेल फैल जाएगी उसके बाद में आप इंटरक्रॉपिंग नहीं कर सकते। हम अक्टूबर महीने में फ्रेंच बीन्स की खेती के साथ में एक इंटरक्रॉपिंग का नया मॉडल प्रैक्टिकली ट्राई करने जा रहे हैं। हम उसकी डिटेल आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम इस मॉडल पर आपको बेसिक से सारी जानकारी दें तो हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएं। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम हमारे हर किसान भाई की कमेंट पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उन्हें उनके सवालों के जवाब मिल जाए। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।